नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. अब तो कहना पड़ेगा कि ramdev कोई स्वामी नहीं है, कोई बाबा नहीं है, वो एक धूर्त हैं जो अपनी बूटी बेचने के लिए सफेद झूठ बोलते हैं। और ये बात कोई मैं नहीं बोल रहा हूं, देश की सबसे ऊंची अदालतें, सबसे बड़ी अदालतें बार-बार बोल रही हैं। modi के इस प्यारे स्वामी ने corona जैसी महामारी में भी नोट छापने की भूख में देश के करोड़ों लोगों को उल्लू बनाया और पैसा कमाया। हमने सुना था कि स्वामी लोग त्यागी होते हैं, धन दौलत के चक्कर में नहीं पड़ते, लेकिन ramdev एक ऐसे बाबा हैं जिनकी पैसे की भूख शांत होने का नाम नहीं ले रही है और इस हवस में झूठ बोलकर जनता को लूटना उनका प्रिय शगल बन गया। दिल्ली highcourt ने patanjali और ramdev को आदेश दिया है कि कोरोनिल को corona का इलाज बताने वाला अपना दावा वापस लीजिए। हालांकि अब दुनिया से corona नाम की महामारी गए जमाना बीत चुका है और कोरोनिल या किसी वैक्सीन या बूस्टर डोज की जरूरत खत्म हुए भी, लेकिन ramdev के पाप की फाइल बंद नहीं हुई। आईएमए यानी इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की याचिका पर जस्टिस अनूप भंभानी की बेंच ने बाबा ramdev को आदेश दिया है कि ramdev 3 दिन के अंदर अपनी टिप्पणी वापस लें, जिसमें उन्होंने कहा था कि patanjali आयुर्वेद की कोरोनिल सिर्फ इम्यूनिटी बूस्टर नहीं है बल्कि कोविड 19 ठीक करने की दवा है। जस्टिस भंभानी ने साफ कहा कि हमने patanjali, बाबा ramdev और उनके प्रमोटरों को 3 दिन में ट्वीट हटाने का निर्देश दिया है और अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो सोशल मीडिया मीडिएटर इन ट्वीट्स को हटा देंगे। आपको बता दें कि चढ़ते corona में ramdev ने मीडिया के कैमरों पर दावा किया था कि patanjali आयुर्वेद की कोरोनिल सिर्फ इम्यूनिटी बूस्टर नहीं बल्कि कोविड 19 ठीक करने की दवा है, रामबाण है, इसको आजमाइए। इसे लेकर डॉक्टरों की एसोसिएशन ने 2021 में बाबा ramdev, उनके सहयोगी आचार्य बालकृष्ण और patanjali आयुर्वेद के खिलाफ याचिका दाखिल कर दी। अब आइए ramdev की ठगी, धूर्तता और भारत की जनता को उल्लू बनाकर पैसे ऐंठने की सस्ती हरकत पर। डॉक्टरों ने अपनी याचिका में कहा था कि ramdev ने कोरोनिल को कोविड की दवा बताते हुए कई भ्रामक दावे किए, जबकि उन्हें कोरोनिल के लिए सिर्फ इम्यूनो बूस्टर होने का लाइसेंस मिला था, दवा का लाइसेंस ही नहीं था। डॉक्टरों के वकील ने यह मांग भी की थी कि patanjali आयुर्वेद और बाबा ramdev को भविष्य में ऐसे बयान देने से रोकने के लिए निर्देश दिए जाए। अब ऐंठन देखिए, ramdev के वकील ने कहा था कि भ्रामक विज्ञापनों को लेकर patanjali ने supremecourt में जो बयान दर्ज कराए हैं वो उन पर कायम है और highcourt में उन बयानों को दोहरा सकते हैं। इस पर डॉक्टरों के वकील ने कहा कि patanjali ने supremecourt में वादा किया था कि वो बिना सोचे समझे ऐसे बयान नहीं देंगे जो कानून और तार्किकता के मुताबिक न हो, और कोरोनिल का मामला उस मामले से अलग है, लिहाजा इस मामले में highcourt को अपना फैसला सुनाना चाहिए।
डॉक्टरों ने पातंजलि के दावे के संबंध में अलग-अलग मीडिया प्लेटफॉर्म से कोरोनिल से जुड़े बयानों को हटाने की अंतरिम राहत की मांग की थी। इस पर highcourt ने 21 मई को फैसला सुरक्षित रख लिया था। दरअसल रामदेव झूठ बोलकर बूटी बेचने, दवाई बेचने और भारत की जनता को उल्लू बनाकर, बेवकूफ बनाकर, मूर्ख बनाकर नोट छापने के पुराने उस्ताद बन चुके हैं। supremecourt तक की आंखों में धूल झोंकने में जब उन्होंने कमी नहीं छोड़ी तो आम जनता की तो जाने दीजिए। ये तो दिल्ली highcourt का मामला हुआ। बॉम्बे highcourt ने पातंजलि आयुर्वेद पर कपूर बेचने पर रोक लगाने वाले अंतरिम आदेश का उल्लंघन करने पर साढ़े चार करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। आपको बता दें कि 30 अगस्त 2023 को highcourt ने, मतलब बॉम्बे highcourt ने पातंजलि को ट्रेडमार्क के उल्लंघन के मामले में कपूर उत्पाद बेचने से रोक दिया था। इस पर एक हलफनामे में पातंजलि ने बिना शर्त माफी मांगी और अदालत के आदेशों का पालन करने की बात कही, लेकिन पातंजलि ने हवा में उड़ा दिया highcourt का आदेश। झूठ बोलने के उस्ताद रामदेव और उनके चेले बालकृष्ण दोनों ने highcourt के आदेश को मजाक समझ लिया। इस पर याचिका करने वाले मंगलम ऑर्गेनिक्स ने कोर्ट को बताया कि पातंजलि आदेश का पालन नहीं कर रहा है और कपूर बेचे जा रहा है अपना। मंगलम ऑर्गेनिक्स ने दावा किया था कि पातंजलि ने 24 जून के बाद भी कपूर के प्रोडक्ट बेचे। इसने आगे बताया कि 8 जुलाई को भी पातंजलि की वेबसाइट पर कपूर उत्पाद बिक्री के लिए उपलब्ध था। मंगलम ऑर्गेनिक्स ने कहा कि पातंजलि के पेश हलफनामे में इसकी कोई जानकारी नहीं दी गई थी। यह भी भ्रामक विज्ञापन का मामला था, मतलब जनता की आंखों में धूल झोंकने का। इसके अलावा पातंजलि आयुर्वेद लिमिटेड ने 9 जुलाई को supremecourt में जानकारी दी कि उसने बाजार में अपने 14 प्रोडक्ट्स की बिक्री रोक दी है। इसमें ऐसे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिन्हें बेचकर पातंजलि ने जमकर नोट छापे। गौर कीजिएगा, ब्लड प्रेशर की दवा बीपी ग्रिट, शुगर की दवा मधुग्रिट और मधुनाशिनी वटी एक्स्ट्रा पावर, इसी तरह लीवर की दवा लिवामृत एडवांस और लिवोग्रिट, आंख की दवा आई ग्रिट गोल्ड और पातंजलि दृष्टि आई ड्रॉप, इसी तरह श्वसारी गोल्ड, श्वसारी वटी, श्वसारी प्रवाही और श्वसारी अवलेह। तीन और दवाएं जिन्हें पातंजलि को वापस लेना पड़ा है वो है ब्रोंकॉम, मुक्तावटी एक्स्ट्रा पावर और Lipidom. Uttarakhand state licensing authority ने अप्रैल में ही supremecourt को बताया था कि पातंजलि आयुर्वेद लिमिटेड और दिव्य फार्मेसी के 14 प्रोडक्ट्स के लाइसेंस हमने सस्पेंड कर दिए हैं। यह भी भ्रामक विज्ञापन यानी झूठ बोलकर प्रोडक्ट बेचने का मामला था।
यह केस आईएमए ने patanjali के खिलाफ दाखिल किया था। कंपनी ने जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस संदीप मेहता की बेंच को बताया था कि लाइसेंस रद्द होने के बाद 5606 फ्रेंचाइजी स्टोर्स को 14 प्रोडक्ट्स वापस लेने का निर्देश दिया गया। साथ ही मीडिया प्लेटफॉर्म से भी प्रोडक्ट्स के विज्ञापन वापस लेने का निर्देश दिया गया। इसके बाद बेंच ने पातंजलि आयुर्वेद लिमिटेड को दो सप्ताह के भीतर एक एफिडेविट दायर करने के लिए कहा था कि बताइए इससे जुड़े हुए सारे विज्ञापन और पोस्ट वापस लिए गए हैं या नहीं लिए गए हैं। आपको पता ही होगा, supremecourt ने धृष्टता और धूर्तता दोनों के लिए ramdev और उनके चेले बालकृष्ण दोनों की तबीयत से धुलाई की थी। उन्हें लग रहा था कि supremecourt कोई modi सरकार है कि उसके मंत्रियों, यहां तक कि स्वास्थ्य मंत्री साथ बैठकर उनके फर्जीवाड़े और धूर्तता में हां में हां मिलाएंगे। कोर्ट ने इस बात के लिए ramdev को जमकर फटकार लगाई कि आपने corona के दौरान इलाज करने वाले और जान गंवाने वाले डॉक्टरों का मजाक कैसे उड़ाया। आईएमए ने 17 अगस्त 2022 को दाखिल अपनी याचिका में कहा था कि patanjali ने कोविड वैक्सीनेशन और एलोपैथी के खिलाफ दुष्प्रचार किया, लोगों में गलत धारणा फैलाई, वहीं अपनी आयुर्वेदिक दवाओं से कुछ बीमारियों के इलाज का झूठा दावा किया। इतना ही नहीं, ramdev ने एलोपैथी को बेवकूफ और दिवालिया विज्ञान भी बताया था। आईएमए की दलील थी कि patanjali के दावे drugs and other magic remedies act 1954 और कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 का सीधा उल्लंघन करते हैं। और supremecourt ने इसके बाद ramdev और उनके चेले बालकृष्ण की चालाकी और धूर्तता की कलई उतार कर रख दी थी। लेकिन लगता है कि ramdev जनता को उल्लू बनाने के पुराने खिलाड़ी हैं। ऐसे बाबाओं से होशियार रहने की जरूरत है और समाज को होशियार करने की जरूरत है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19 underscore India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।